प्रॉफसर साब आज कल भारत में यूवार राजनीती में बहुत बढ़ चलक हिस्सा ले रहे हैं और आप तो राजनीती सास्त के बहुत ग्याता हैं तो आप कैसा देखते हैं कि यह जो मोमेंट है खास दोर से जो बहुजे मोमेंट है उसमें यूवाओं की क्या भागिदारी है और क्या होने वाला है देखे भारत में मैं कहूंगा कि समाज के इस तर पे एक बहुत बड़ा परिवर्टन देखने को मिल रहा है आज यूवास वर्ग जो है वो अपने अस्तित्तु के लिए वो अपने भविश्य के लिए वो अपने आंदोलन के लिए बहुत ज़्यादा जागरत हो चुका है उसको पता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है इसलिए जो सामाजिक परिवर्तन का आंदोलन भी है खास तो रुपे बहुजन आंदोलन है उसमें भी युवाओ की भागेदारी बढ़ रही है चाहे आप उसको मीडिया की वज़े से कह सकते हैं या एजुकेशनल इंसिटूश मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब बहुजन आंदोलन खास तोर पे चला जब मानिय और कासीराम साहब ने 1984 के आसपास बहुजन समाज पारिटी को बना के इस आंदोलन को विस्तार दिया तब उन्होंने खास तोर पे कि मुझे 20 साल तक के या 25 साल से उपर का विक्ति इस आंदोलन के लिए नहीं चाहिए तो उन्होंने बहुत ज़्यादा एंफिस युवाव पे दिया था और आज उस वर्ग को जो उन्होंने लगबग 30 साल पहले तयार किया था वो आज देश के कोने-कोने में काम कर रहा है उनका अनुभाव काम आ रहा है और अभी भी अगले 30-40 साल या 50 साल जो हैं वो लोगी सांदोलन में रहेंगे मुझे युवाव की भागेदारी में एक सकारात मकता नजर आते मैं जो यह दिखाए दिया कि जैसे दो अप्रेल का बहुजन युवाव का बहुत बड़ा अंदोलन हुआ और बहुजन युवा ऐसा दिखाए दिय है कि बिना त्यारी के बिना समझ के और बिना जानगारी के उतर गए और उसका कुछ नुकसान हुआ कुछ फायदा हुआ तो उसको कैसे देखेंगी क्या हुआ कि यह क्योंकि आप एक खास संदर में बात कर रहे हैं तो उसको देखना पड़ेगा युवा अगर आता है तो जो सिला होता उसके अंदर उमंग होती है उसके अंदर उत्सा होता सीधी सी बात है कि वो चीजों को उस रूप में नहीं देखता जिस रूप में बुजूर्ग या मैचूर लोग देखते हैं इसलिए जो दूसरी पीड़ी है या तीसरी पीड़ी है आंदोलन की वो हमेशा से ज़्यादा ताकत के साथ काम करती है दो अप्रेल की आम बात कर रहे हैं दो अप्रेल को जो एक बड़ा भारत बंद हुआ था और उसमें बहुत देश के बहुत सारे हिस्से में बोजन समाच के युवाउने बढ़ चल के हिस्सा लिया ये उनके अंदर जो विवस्था के प 25 साल के हैं उनको आंदोलन किस रूप में यहां तक पहुँचा है आंदोलन की क्या-क्या मूल या बुनियादी वेचारिक इसका बुनियाद है उसके बारे में बहुत ज़्यादा इन लोगों को पता ना होने के वज़े से बहुत उतावलापन कई बार उनकी बातों में आजकल जो बहुत सारे युवा नजर आ रहे हैं आपको सामाजिक छेतर में राजनितिक छेतर में युवा नजर आ रहे हैं उनमें भी यह उतावलापन नजर आता है जो अपने चाहे वो मानेवर साहब का आंदोलन हो वावा सामाजिक विभूतियां हैं उनके आंदोलन से क तरफ इसका विस्तार होता लेकिन उसी तेजी के साथ यह उतर भी जाता है उसी तेजी से उतर भी जाता और कई बार अपने पीछे जो है यह गंद की छोड़ जाता है कई बार अपने पीछे महमारी छोड़ जाता है इसलिए अगर हमें इस एनर्जी का इस्तेमाल करना है तो युवाओ को एक संगठित रूप में युवाओ को कम से कम एक वैचारिक परिपक्ता के साथ बांध के या कहना चाहिए जैसे बरसात के पानी को बांध के रूप में इखटा करके हम एनरजी क्रियेट कर सकते हैं, उसी तरीके से युवाओ की जो एनरजी है उसको वैचारिक बांध में बांध के हम इसको समाज परिवर्तन के लिए इस्तमाल कर सकते हैं। कई बार यह हो जाता है कि हम लोगों को उनको बता नहीं पाते हैं। क्या सबысर्बाइं उनको में भीकाने का प्रियास करते हैं। इनको पद की जल्दी होती हैं। में गालव जान प्रियूस करते हैं। तो उसमें एक basic अंतर दिखायत देता है आपको गाउं के युवा में और सहर के जंदबाज युवा में देखें सहरों में जो रहने वाले युवा हैं उनको अगर आप उनका उनकी वैचारिक परिपक्ता देखें या उनके साथ जो व्यवार हो रहा है मतलब आप गाउं के किसी भी व्यक्ती से बात कर लीजिए आज भी जातिवाद महाँ पे जिन्दा है जाति उत्पूर्ण चाहे युवा है चाहे बुजूर्ग है सब को जहिलना पड़ ला है लेकिन सहरों में बहुत सारी जगह में उस तरीके से ये विजिबल नहीं है आपको नजर नहीं आता जब आप जौब के लिए जाते हैं जब आप कोई संगठन बनाते है तब आपको ये जातिवाद नजर आता है लेकिन गाउं में तो ये रोज नजर आपको आएगा इसलिए गाउं के अंदर वो चिंगारी जादा है वहां का युवा जो है वो इस प्रवस्ता को द्वस्त करके वह एक यहां पर समता मुलक समाज की स्थापना करना चाहता है उसके मुकाबले सहर के जो युवा हैं वह ज्यादा घुल मिल गए हैं उनके साथ उस तरह क्या दुर्व्यवार कम होता है इसलिए कई बार वो दूसरे लोगों से सहयोग और दू जेल भी जा रहा है और जो मानने को त्यार नहीं है उसे हर अलत में अपनी आज़ादी चाहिए उसके लिए ऐसे क्या सुझाव है कि वो अपना कम से कम नुकसान किये हुए ज्यादा से ज्यादा फाइदा मुमेंट में ले या दे देखिए यहां पे मैं माननेवर कासी राम जो में भी कई चगे हिंसा का सहरा लिया गया है लेकिन वहाँ पर सिर्फ कतल्याम हुआ है वहाँ पे युवाव को पूरी तरीक से धवस्त कर दिया गया है क्योंकि आप राज्य के खिलाब कुछ करने ही सकते हैं राज्य बहुत सक्ति साली है यहां पे मानेवर साब की बात इसलिए महत्पून है कि आप राज्य के खिलाब मत लड़िये बलकि राज्य पे कबजा करने की बात को कहते हैं, राज्य को अपने नियंतरन में रखने की बात करते हैं, राज्य को नियंतरन में करने का मतलब लोकतंतर में जिनके पास संख्या है, जिनके पास बहुमत है, उन जब सम्मेधान इस देश में लागू हो रहा था तब कहा था कि हमें अब हिंसा का सहरा नहीं लेना गैर सम्मेधानिक साधनों का इस्तिमाल ना करके अब हमें लोकतंत्र या सम्मेधानिक साधन जो है उनका इस्तिमाल करना चाहिए हमें वोट का इस्तिमाल करना चाहिए हमें स उसको इखटा किया और 20 साल के अंदर ही 20 साल भी किया 1984 में BSP को बनाया और 1996 में BSP को रास्क्य पारटी बना दिया और उत्रप्रदेश में चार बार उन्होंने अपना सासन लाके एक बहुत बड़े सामाजीक परिवर्तन की नीव रखी तो मुझे लगता है कि संघर्स होना च जारोचातर ऐसे हैं जो आपके एकडमी से और आप से जुड़े होएं सीधे सीधे समवाद करते हैं तो एक क्या फ्यूचर देखते हैं सहर के यूवा और गाओं के यूवा ये बहुजन यूवा मिलके आगे किस तरह के अचीमिंट करने वाले हैं देखिए जमीन आसमान का फर्थ है जो बहुजन यूवा है और गएर बहुजन यूवा के अंदर बहुजन यूवा है वो भी आज stress में है क्योंकि आज बहुजन moment बहुत तेजी से आगे बढ़ ला चाहे वो सहर का हो या गावों का हो दोनों जगह पे बहुत तेजी से लोगों ने प्रगती की है आर्थिक प्रगती की है, सामाजिक प्रगती की है राजनेतिक रूप से वो ससक्त हुए है और अच्छी बात यह है कि अगर आप उनिवस्टी में चले जाएए मैं उधारन के रूप तो उप में देखूँ किसी भी उनिवस्टी में आज देश की चले जाएए तो वहां का जो पढ़ा लिखा हमारा research scholar है, PhD कर रहा है, MPL कर रहा है MA कर रहा है, वो research scholar और इस movement को अपनी व्यक्ति के जिम्मेदारी समझ के आगे बढ़ाने का प्रियास कर रहा है खास तोर पे जातिवादी विवस्था जो है उध्वस्त हो रही है और ये सभी जातियों, जो सिकार जाति के लोग है वो इखटा आ रहे हैं और अगर universities में ये काम हो रहा है क्योंकि आपने कहा बहुत सारे professors के साथ बढ़ा हो तो विविन जातियों के लोग जो है वो इखटा होकर अब समाज निर्मान की बात कर रहे हैं जाती तोडो और समाज जोडो आंदोलन जो है वो पढ़े लिखे नव्यूकों के साथ जो हमारे और साथ ही है वो इस movement को आगे बढ़ा रहे मैं निश्चित रूप से इस बात को कह सकता हूँ अपने अनुभव के आधार पे के अब ये आंदोलन अपने मंजिल पर पहुँचने ही वाला है